बाजला प्यार वाले फीलिंग्स गाना।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको राजस्थानी सॉन्ग के साथ lyrics status edit करना सिखाने वाला हूँ। चांद वाला मुखड़ा सॉन्ग ये आपने इंस्टाग्राम रील पर ज़रूर से सुना होगा। राजस्थानी गाना है, काफ़ी पॉपुलर हुआ था कुछ दिन पहले, लेकिन मैंने इस पर स्टेटस नहीं बनाया है। एक भाई ने मुझे बोला था कि आप इस गाने पर स्टेटस बनाइए, तो मैं इस गाने पर आज आपको स्टेटस बनाना सिखाऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Alight Motion एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। अगर आपके पास ये नहीं है एप्लीकेशन तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ओपन करने पर इस तरीके से यूजर इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पर अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है प्रोजेक्ट को इंपोर्ट करने में, तो कल परसों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपका प्रोजेक्ट इंपोर्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पर स्नैक इफेक्ट और Song Beat Mark के प्रोजेक्ट देने वाला हूँ। प्रोजेक्ट आपको दोनों स्टाइल में मिल जाएंगे। आप एक्सएमएल प्रोजेक्ट को भी इंपोर्ट कर सकते हैं और नॉर्मल प्रोजेक्ट को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। आप प्रोजेक्ट पर क्लिक करके Song Beat Mark वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे, जो कि कुछ आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर जो लाइरिक्स है वो मैंने ऑलरेडी डाल रखी है ताकि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर जो लाइरिक्स मैंने यूज किया, यहाँ पर एक बैकग्राउंड भी मैंने ऐड किया है, तो उस बैकग्राउंड को आप डाउनलोड कर लेना, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपकी जो लाइरिक्स वो कंप्लीट है, जहाँ से आपकी लाइरिक्स ख़त्म हो रही है, यानी कि यहाँ से ख़त्म हो रही है, तो यहाँ से आपको फ़ोटो ऐड करने होंगे। फ़ोटो ऐड करने के लिए आप प्लस पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करेंगे, व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपके फ़ोटो रखे हुए हैं आप अपने फ़ोटो को वहाँ से लेंगे और यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप ऐड करेंगे। ठीक है, जो फोटो मैं यूज करने वाला हूँ ये फोटो मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से इनको डाउनलोड कर लेना। प्लस पर क्लिक करेंगे तो फोटो आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। थ्री लाइन पर क्लिक करके आप फिल कॉम्पोजिशन एरिया करेंगे, उससे उसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अगली बीट पर चले जाएंगे। जस्ट आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो फालतू फोटो हट जाएगा। उसके बाद प्लस पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके दूसरे फोटो को ऐड करेंगे, थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया करेंगे, अगली बीट पर जाएंगे, इस फोटो को हटा देंगे, फोटो पर क्लिक करके आगे आएंगे, प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है, तीसरे फोटो को ऐड करना है और प्लस पर क्लिक, यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना है और यहाँ पर अगली बीट पर जाना है, इसको हटा देना है। इस तरीके से आपको सारे फोटो को लास्ट तक ऐड कर देना है। जितनी बीट की साइज आ रही है लास्ट तक उतनी आपको हर फोटो की साइज को रखना होगा, जो कि मैं अभी आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया हूँ। तो यही प्रोसेस आपको करना है और लास्ट तक जितने भी फोटो आने वाले हैं उन सारे फोटो को आप इसी तरीके से फटाफट ऐड करेंगे। तो मैं सारे फोटो को ऐड कर देता हूँ बीट के हिसाब से। किसी भी एक फ़ोटो की साइज़ को आपको ज़्यादा कम नहीं रखना है, सबको बीट के हिसाब से फिक्स रखना है। तो दोस्तों आप देखते हैं स्टेप बाय स्टेप मैंने यहाँ पर सारे फोटो को ऐड कर दिया है। आपको फोटो को ऐड करने के बाद सबसे आगे आ जाना। इन फोटो में आपको इफेक्ट डालनी होगी। इफेक्ट कैसे डालेंगे मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। सबसे आगे आएंगे और यहाँ पर जो फुल, यहाँ पर मैंने एक फुल स्क्रीन लोगो ऐड कर रखा है जो कि मेरा है। यहाँ पर आप अपने नाम का बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं इस पर मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी है, आप लोगों को पता है, तो आप जाकर यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आपको प्ले मिल जाएगी, आप जाकर देख सकते हैं। तो आप हर तरह का जिस तरह का आप डिजाइन में बनाना चाहते हैं फुल स्क्रीन लोगो आप बना सकते हैं। आप फर्स्ट वाली बीट पर आएंगे, प्लस पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करके यहाँ पर आपको ऑल व्यू ऑल पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैं आपको एक बैकग्राउंड देने वाला हूँ, तो उस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके आप यहाँ पर ऐड करेंगे, जो कि आपको इस तरह के मिलेगा। और उसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करें, आप फिल कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड यहाँ पर ऐड हो जाएगा। उसके बाद इस बैकग्राउंड को उठाकर नीचे ले लेंगे। जो लारिक्स आपने डाल रखी है ना, उस लारिक्स के ऊपर आ, मतलब उसके नीचे आपको ले लेना है। तो यहाँ पर ये लारिक्स आ चुकी है, जस्ट आप इसके नीचे ले लेंगे तो लारिक्स इस तरीके से ऊपर आ जाएगी। आपको जाना है कि लारिक्स कहाँ तक है, तो वहाँ तक आप जाएंगे तो लारिक्स हमारी है, तो यहाँ तक हमारी लारिक्स है, इस पॉइंट तक आप आएंगे और जस्ट आप वो बैकग्राउंड यहाँ पर नीचे रहेगा, बैकग्राउंड पर क्लिक करना है, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है तो बैकग्राउंड की साइज उतनी हो जाएगी। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है डायरेक्ट। जो दूसरा प्रोजेक्ट मैं आपको देने वाला हूँ स्नैक इफेक्ट वाला, उस प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे, जो कि कुछ आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फर्स्ट में टैक्ट लाइन मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर आपको Song Beat Mark वाले प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो फर्स्ट में हमने टैक्ट लाइन डाली नीचे, यहाँ पर आप स्लाइड करेंगे, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। दूसरी लाइन पर जाना है, इस इफेक्ट को पेस्ट कर देना है, यानी कि जितने भी लारिक्स हमने डाली है उन उन लारिक्स पर आप इसी इफेक्ट को क्लिक करके पेस्ट करेंगे। उसके बाद आपको फ़ोटो में इफेक्ट डालनी होगी, कौन सी इफेक्ट कौन से फ़ोटो में डालनी होगी ये मैं अभी आपको कंप्लीट बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पर जो सारे नेम थे उनमें हमारी जो इफेक्ट है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपकी जो लाइट्स है वो आएगी, जो कि देखने में काफ़ी अच्छी लगेगी। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है और यहाँ पर आपको फ़ोटो मिलेंगे एक, दो और तीन फ़ोटो। तो आपको करना है क्या, ये जो फर्स्ट वाला फ़ोटो है इस पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे, कॉपी इफेक्ट कॉपी पेस्ट करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है और वापस आपको बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है। यहाँ पर जो लारिक्स है इसमें मैंने ये वाला फ़ॉन्ट यूज किया। ये फ़ॉन्ट आप जब तक Alight Motion में ऐड नहीं करेंगे आपके, तब तक आपका इस तरीके से नाम नहीं आएगा। फ़ॉन्ट ऐड करने के लिए आपको अपने नाम पर क्लिक करके आपको एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट पर क्लिक करके व्यू ऑल फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। जो फ़ॉन्ट मैं आपको देने वाला हूँ आप उसको डाउनलोड कर लेना। उसके बाद वो डाउनलोड होने के बाद आपके डाउनलोड वाले फोल्डर में आ जाएगा। आपको थ्री लाइन पर क्लिक करके नीचे इंपोर्ट फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। जहाँ पर भी आपका फ़ॉन्ट है आप उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो फ़ॉन्ट आपका Alight Motion में ऐड हो जाएगा। उसके बाद उसको सिलेक्ट करेंगे, इस तरीके से आपका नाम जो लारिक्स है वो आ जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप जहाँ से आपके फ़ोटो स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ पर आप जाएंगे तो फोटो हमारे यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। तो फर्स्ट वाले फोटो पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। उसके बाद जो इसके पास में जो फोटो आ रहा है इसको आपको छोड़ देना है। उसके बाद जो फोटो आएगा इस पर क्लिक करके आपको इफेक्ट को पेस्ट कर देना है। ये प्रोसेस आपको लास्ट तक करना है कि एक फ़ोटो को छोड़ के दूसरे जो आने वाले फोटो में आपको इस इफेक्ट को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर इसको हमने छोड़ दिया और इस पर आपको डाल देना है। ये प्रोसेस आपको लास्ट तक कर देना है। लास्ट तक जितने भी फोटो आने वाले हैं इसी तरीके से आपको एक फ़ोटो को छोड़ के दूसरे फोटो पर आपको इफेक्ट को डाल देना है। बीच में आपको एक बड़ा वाला फोटो मिलेगा, ये वाला फोटो, यहाँ पर ये वाला फोटो, तो इसमें आपको इफेक्ट नहीं डालनी है। उसके बाद यहाँ से बैक आना है, स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे ना, स्नैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। अब ये आपको यहाँ पर ये वाला फोटो मिलेगा, ये वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पर आपको Song Beat Mark वाले प्रोजेक्ट को ओपन करना है और जहाँ पर बड़ा फोटो हमने ऐड किया लास्ट में बीच में, तो वहाँ पर आप जाएंगे, इस बड़े फोटो पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो आपके फोटो के अंदर इस तरीके से कलर चेंजिंग इफेक्ट पेस्ट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से वापस डायरेक्ट बैक आएंगे, सैक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको ये वाला फोटो मिलेगा लास्ट में, ये वाला फोटो, इस पर आपको क्लिक करना है, फोटो पर इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आएंगे और वापस बीट मार्क वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। अब जितने भी फोटो हमने छोड़ दिए हैं शुरू से लेकर लास्ट तक, उन सारे फोटो पर आप इसी इफेक्ट को पेस्ट करेंगे। तो जहाँ से आपके फोटो स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ पर आप आएंगे तो ये तो कंप्लीट है और दूसरे फोटो पर आपको क्लिक करके इस इफेक्ट को इस तरीके से पेस्ट कर देना। उसके बाद तीसरे फोटो पर इस इफेक्ट को पेस्ट कर देना है और यहाँ पर चौथे को छोड़ देके पांचवें वाले फोटो पर डाल देना है। ये फोटो आपको, ये जो इफेक्ट है वो लास्ट तक आपको जितने भी फोटो हमने छोड़ दिए हैं बिना इफेक्ट वाले, उस सारे फोटो पर आप इस इफेक्ट को पेस्ट करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे आगे आ जाना है। तो ये वो सॉरी सबसे आगे क्या, जहाँ से आपके फ़ोटो स्टार्ट हो रहे हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे तो फोटो हमारे यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करके व्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक Template देने वाला हूँ, तो उस Template को आप सिलेक्ट करके ऐड करेंगे।
आपको इस तरीके से Template मिल जाएगा। उसके बाद प्लस पे क्लिक करना है, Template पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके फिल कॉम्पोजिशन एरिया करेंगे और ब्लेंडिंग एंड ओपासिटी पर क्लिक करना है, लाइटन पर क्लिक करना है, आपको स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आगे आएंगे, बिल्कुल लास्ट तक जाएंगे, जहाँ तक आप देख लेंगे स्टेटस आपका कहाँ तक आ रहा है, तो उतना ही हमको इस जो Template है इसकी साइज को रखना होगा। तो स्टेटस हमारा इस बीट तक है। उसके बाद आपको क्या करना है, Template पर क्लिक करना है और इस वाले ऑप्शन से इसको हटा देना है फालतू को। तो आपका जो यहाँ पर स्टेटस वो पूरी तरीके से कंप्लीट बन चुका है। अगर आप अपनी वाटरमार्क कुछ भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। कैसे बनाते हैं इस पर मैंने कल भी वीडियो बनाई है, आप देख सकते हैं कि आप अपने नाम की वाटरमार्क कैसे बनाएंगे जो कि स्टेटस के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वीडियो को सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे।